नमस्कार आप देख रहे हैं आपका अपना टालेवीग्स टीवी चैनल जहांपर मैं प्रिया पांडे आप सभी लोगों का इक बार पर से स्पागत करती हूँ चलिए बात के लिजाए कलस्टीवी के दि मोस्ट पॉपुलर्स शो मेगा बरसेंगे की दोस्तों सेरियल मेगा बरसेंगे के आगे आने वाले ट्रैक में फूने जा रहा है मेगा और अरजुन की शादी को लेकर एक बहुत बड़ी दी बीजी और खुराना जी के बीच में जी हाँ बिल्कुल सही सुन रहे हैं आप क्या है ना यहाँ पर मेगा की ये शादी दूसरी शादी है जो खुराना जी अपनी जिद पर अरजुन के साथ करवा रही है वहीं दूसरी तरफ अरजुन जो है वो मेगा से प्यार करता है लेकिन उसका पूरा परिवार मेगा को एकसेप्ट नहीं करना चाता है लेकिन अरजुन के प्यार के वज़ह से ये लोग मिलकर मेगा और अरजुन की शादी के लिए तयार तो हो गए है मगर अब इस शादी में अर्चन लाने के लिए जो बीजी है वो बिलकुल तयार बैठी है और इसलिए अब बीजी ने क्या किया है ना कि अकेले में खुराना जी से बात की है जहाँ पर उन्होंने उनकी गरीबी का मज़ाग उड़ाया है और कहा है कि आपको हम अपना एक IAS ओफिसर दे रही है और उसके बदले आपके छोड़ी हुई बेटी हम लेकर जा रहे है तो क्या मेरे IAS बेटे के लिए आपकी तरफ से कोई दान नहीं बनता कोई दहेज नहीं बनता और ऐसे में जो खुराना जी है वो सच में अपने आपको बहुत छोटा मैसूस करते हैं कहते हैं कि नहीं मैं अपनी बेटी की खुशी के लिए कुछ भी करूँ आ और ऐसे में वो अपना घर बेचने का फैसला करते हैं वो भी घर में बिना किसी को बताए रंजीता और खुराना जी जो है दोनों मिलकर ये फैसला करते हैं और घर बेच देते हैं और मेगा की शादी बहुत धूम धाम से करते हैं और वी जी को धेर सारे पैसे भी देती हैं फिलहाल ये बात पोरी तरीके से छुपी हुई है लेकिन क्या होगा तब जब इस बात के बारे में आजुन और मेगा को पता चलेगा कि किस तरीके से बी जी ने खुराना जी को मेगा के पिता को जो है दहेज के लिए प्रताडित किया और उनसे दहेज लिया है और ये बात किसी को बताए भी नहीं है तो पाफ इंट्रिस्टिंग होने वारा है का इस सीरिल मेगा बरसेंगी का ये शादी स्पेशल ट्रैक निसमत कीज़ेगा जरूर देखेगा